तो जुड़ना ना भूलें हर दिन हमारे साथ Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल।
तो जुड़ना ना भूलें हर दिन हमारे साथ Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर।
अगर पता हो कि क्या आने वाला है कल एग्जाम में,
तो आपकी तैयारी हो जाती है बहुत शानदार।
जी हाँ, Mahendras ला रहा है आपके लिए सीएचएसएल एग्जाम के सारे शिफ्ट्स के एनालिसिस।
जिसके साथ आपको मिलेंगे अगले दिन के अति संभावित प्रश्न। तो जुड़ना ना भूलें हर दिन हमारे साथ Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल।
तो जुड़ना ना भूलें हर दिन हमारे साथ Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर।
खत्म हुआ इंतजार,
आपके भविष्य को देने आकार,
बैंक ऑफिसर बनने का सपना अब होगा साकार,
जिसका होगा आधार।
मिशन आईबीपीएस पीओ का वार।
तो जुड़िए mission IBPS PO target batch के साथ only on Mahendra's official YouTube channel.
Only on Mahendra's official YouTube channel.
Hello everyone, जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। बिल्कुल यार फटाफट से कनेक्ट हो जाइए, मंडे मॉर्निंग हो चुकी है और मैं आप सभी के साथ कनेक्ट हो चुका हूं। बिल्कुल very good morning dear, very good morning. Manishankar Jha ji आए हुए हैं, very good morning dear. Shashank Jaiswal आ चुके हैं, वेरी गुड। अभिषेक आ चुके हैं, तनिमा आ चुकी हैं, वेरी गुड। सीनू आ चुकी हैं, श्यामुलिमा फूकन आ चुकी हैं, बिल्कुल। संजय राज आ चुके हैं, शुभम आ चुके हैं, सिमरन आ चुके हैं, अंकित आ चुके हैं, very good morning dear, very good morning. फटाफट से लिंक को शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे वो भी इस सेशन के साथ कनेक्ट हो सकें। ठीक है डियर, फटाफट से लिंक को शेयर करेंगे, है ना, फटाफट से लिंक को शेयर करेंगे। बिल्कुल नया वीक स्टार्ट हो चुका है, बिल्कुल मंडे मॉर्निंग आ चुके हैं हम लोग मंडे मॉर्निंग में, बिल्कुल वेरी गुड टाइम हो चुका है, हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। बिल्कुल वेरी गुड मॉर्निंग सभी को। काजल आ चुकी हैं, सरेन आ चुके हैं, रंजू आ चुके हैं, अंजू देवी आ चुकी हैं, बिल्कुल हनराज आ चुके हैं, बिल्कुल समय राउत आ चुके हैं, very good morning dear, very good morning. बिल्कुल मंडे मॉर्निंग हम लोग शुरू करते हैं। नवनीत आ, नवरीना आ चुकी हैं, बिल्कुल संध्या गुप्ता आ चुके हैं, वेरी गुड। संध्या गुप्ता आ चुकी हैं, वेरी गुड डियर, बहुत अच्छे। फटाफट से लिंक को अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ शेयर कर देंगे। हम लोग शुरू करते हैं आज के सेशन को, देखते हैं आज का दोहा हमें क्या सिखाने वाला है, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इंस्पिरेशनल कोट की तरफ चलते हैं। हाँ डियर, बिल्कुल मैं ठीक हूँ। चलिए आई होप आप लोग भी सब ठीक होंगे। मौसम चेंज हो रहा है डियर, है ना, आ, बिल्कुल मौसम चेंज हो रहा है मैक्सिमम जगहों पर, तो बिल्कुल बच बच कर रहे हैं, है ना।
आईज को अपने प्रोटेक्ट रखें, है ना, बिल्कुल। तो बदलते मौसम में अपने आप को बिल्कुल बचा कर रखें। चलिए, very good morning dear, very good morning. फटाफट से हम लोग शुरू करते हैं आज के इंस्पिरेशनल कोट की तरफ, और बिल्कुल मंडे मॉर्निंग हम लोग बहुत ही एनर्जी के साथ शुरू करते हुए। तो चलिए देखते हैं आज का दोहा क्या कहने वाला है डियर। बहुत ही अच्छा दोहा है, आप सभी ने ये कभी ना कभी जरूर सुना होगा। रहीमन देख बड़न को लघु ना दीजिए डारी, जहां काम आवे सुई कहां करे तलवारी। बहुत ही सिंपल सा दोहा है डियर कि रहीमन देख बड़न को, बड़े को देख यानी बड़ी वस्तुओं के यूज को देखते हुए हमें लघु यानी छोटी चीजों को तुच्छ नहीं समझ देना चाहिए और ना ही हमें उनको क्या करना चाहिए, छोड़ना चाहिए, क्विट करना चाहिए कि भाई अब तो है ना, जहां काम आए सुई, यहां जहां सुई की जरूरत होती है वहां तलवार से काम नहीं चलता है। इस वजह से देखो बहुत सारे, अगर हम बहुत सारे एस्पेक्ट्स में देखें तो बहुत कुछ कहने की कोशिश करता है कि कभी भी हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि जैसे क्या हो, हम बात ही करें अपने कॉमन लाइफ में हम देखते ही हैं, है ना, छोटा व्यक्ति बड़ा व्यक्ति, छोटा और बड़ा व्यक्ति अपनी सोच से होता है, ना कि पैसे से होता है, ना कि अदर चीजों से होता है, है ना। दुनिया चमक को नमस्कार करती है, लेकिन जो मेहनत कर रहा होता है, जो प्रयास कर रहा होता है, जो लगन के साथ सच्चाई के साथ अपने काम को कर रहा होता है, कई बार हमें उसे भी अप्रिशिएट करना होता है। उगते सूरज को तो दुनिया सलाम करती है, है ना डियर। तो बिल्कुल इस चीज के साथ बिल्कुल ध्यान रखेंगे, कभी भी हमेशा कोई भी पर्सन हो, कोई पर्सन छोटा बड़ा नहीं होता, है ना। तो वही बात यहां पर बोली गई है कि रहीमन देख बड़न को लघु ना दीजिए जार, छोटों को छोड़ नहीं देना है, जहां काम आए सुई वहां काम तलवार नहीं करती है, सुई से ही काम होता है, चाहे वो राजा हो या कोई भी हो, ठीक है डियर। तो चलिए I hope समझ पा रहे होंगे कि आप मैं क्या कहना चाहता हूं, और आप सब तो भाई बहुत समझदार हैं, बस मैं तो बस दोहा ध्यान दिला देता हूं, है ना, मैं तो बस दोहा ध्यान दिला देता हूं। नहीं डियर, बिल्कुल भी क्लास रिकॉर्डेड नहीं है, मंडे मॉर्निंग मैं आपके साथ लाइव कनेक्ट हुआ हूं, है ना, बिल्कुल मंडे मॉर्निंग लाइव कनेक्ट हुआ हूं आपके साथ। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज के सेशन को, देखते हैं आज हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। जो भी न्यू ईयर है डियर, बिल्कुल न्यू ईयर का हम सभी लोग मिलकर स्वागत करते हैं, है ना। आप सभी मेरे हमारे एस्पिरेंट्स भी बिल्कुल जो भी न्यू ईयर होता है उसको इतना अच्छा फील होता है कि फा, फाइनल फिर उसे जाने का मन ही नहीं करता, है ना, है ना। तो बिल्कुल ग्रुप स्टडी के साथ फाइनली हम लोग बहुत अच्छे तरीके से चीजों को डिस्कस करते हैं, बहुत सारी चीजें हमारे एस्पिरेंट्स ही हमको ध्यान दिलाते हैं, है ना, क्योंकि एस्पिरेंट्स है, एस्पिरेंट्स के अंदर वो जुनून, वो जोश, वो जज्बा दिखना चाहिए, और वो जुनून, वो जोश, वो जज्बा आप दिखाते हैं अपने कमेंट बॉक्स में आंसर्स करके, है ना। आप सभी कमेंट बॉक्स में आंसर करके वो जुनून और वो जज्बा दिखाते हैं और वो जज्बा मुझे दिखता है, ठीक है। बिल्कुल एग्जाम चल रहे हैं, आरआरबीज स्टार्ट हो चुके हैं, सीएचएसएल के भी एग्जाम्स बिल्कुल शुरू हो गए हैं। आप सभी को पहले ही बोला बिल्कुल पैनिक नहीं करना है, बहुत अच्छे तरीके से exams को देना है। बिल्कुल डियर, जय श्री राम। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज के सेशन को। डियर आ जाते हैं फर्स्ट स्लाइड पे, जो भी न्यू ईयर है डियर उनकी जानकारी के लिए बता दूं, ये session PIB, All India Radio, the Hindu, Indian Express, Times of India, Business Standard and other sources से सिलेक्टेड न्यूज कलेक्ट करके कंपाइल की जाती है, जो आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट हो।
क्योंकि न्यूज कहीं और से नहीं आती, यहीं से आती है, यही सबसे न्यूज मैं भी कलेक्ट करके लाता हूं। लेकिन हाँ, मुझे देखना होता है क्या इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं इंपॉर्टेंट है, कितना ले चलूं, क्या पॉइंट ले चलूं, क्या ना ले चलूं, क्या छोड़ूं, क्या क्या लेकर चलूं। ये सब बहुत एक सर्च का मतलब, ये आपका एक किसका मतलब होता है, ये रिसर्च का काम होता है कि भाई क्या लेकर चलना है, क्या रिलेवेंट होगा, क्या नहीं होगा। हाँ, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, क्या बात है, वेरी गुड। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, है ना। यही तो था कि मैं गलत बोल रहा हूं, है ना। चलिए चलते हैं डियर नेक्स्ट इज. अब देखिए सेशन में कैसे कंपाइलेशन रहेगा। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो डियर हम लोग टॉप टेन न्यूज एक कलेक्शन रखते हैं, एक टारगेट रखते हैं कि भाई दस न्यूज लेकर आए। लेकिन हाँ, कभी ग्यारह से बारह भी न्यूज होती है, कभी नौ या आठ भी रहती हैं, है ना, क्योंकि न्यूज थोड़ी सी लेंदी हो जाती है तो आठ या नौ न्यूज न्यूज भी हमारे लिए सफिशिएंट होती हैं। अगर हम वहां पर एक एक पॉइंट को देखें, भाई जो भी न्यूज डिस्कस की वहां से कोई क्वेश्चन हमारा बाहर नहीं जाना चाहिए। मेन मोटिव हमारा ये होता है, जो भी क्वेश्चन हमने डिस्कस किया, जो भी न्यूज हमने डिस्कस की है, वहां से कोई क्वेश्चन हमारा बाहर नहीं जाना चाहिए। कई बार बहुत ज्यादा डेप्थ हो जाता है, लेकिन क्या करूं डियर, आप सब भी समझते होंगे, मेरी भी मजबूरी है, मेरी भी मजबूरी है। क्वेश्चंस ऐसे देखने को मिलते हैं, बहुत ही डेप्थ में देखने को मिलते हैं, तो इस वजह से हमें वहां पर डीप रिसर्च करके भी किसी न्यूज को लेंदी बनाना पड़ता है, नहीं बन, वो न्यूज होती है। मजबूरी है, आप समझ सकते हैं, सब समझदार हैं, आप सब समझते हैं, है ना। और जहां पर ऐसी मजबूरी होती है मैं आपको बताता भी हूं, ठीक है। चलिए, तो इसी तरह से पहले हम लोग टॉप टेन न्यूज डिस्कस करते हैं। न्यूज के बाद में डियर हम लोग स्टैटिक जीके या compile current affair facts discuss करते हैं, कुछ ना कुछ दो में से एक, या स्टैटिक जीके या कंपाइल कंपाइलेशन किसी करंट अफेयर फैक्ट्स का, ठीक है। इसके बाद में डियर हम लोग एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। एमसीक्यू के बाद में विनर अनाउंस करते हैं, है ना। विनर आप सभी हैं, लेकिन हमारे जो शेर होते हैं, जो रिकॉग्निशन जिनको मिला होता है, उन शेरों शेरनियों के नाम लिए जाते हैं। और इसके बाद में हम देखते हैं आज का क्विज क्वेश्चन। और क्विज क्वेश्चन में आपको मौका मिलता है क्या करने का, अपने आप को रिकॉग्नाइज करने का, अपने आप को रिकॉग्नाइज करने का। अगर आप फर्स्ट सबसे पहले राइट आंसर करते हैं कमेंट बॉक्स में तो आप हमारे फर्स्ट विनर होते हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज के सेशन को, चलते हैं अपनी फर्स्ट न्यूज की तरफ। लेकिन फर्स्ट न्यूज पर चलने से पहले, ओहो, फर्स्ट न्यूज चलने से पहले जो वीकली करंट अफेयर सेशन था हमारा कल का, वहां पर जिन्होंने भी पार्टिसिपेट किया और अपने मार्क्स बताए, उनके मार्क्स को हम यहां पर आ, उनके मार्क्स को हम यहां पर क्या करते हैं, आ, बताते हैं, आपके साथ डिस्कस करते हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स ही करना सर, करंट अफेयर्स ही करना, हाँ करंट अफेयर्स ही करूंगा डियर, करंट अफेयर्स ही करूंगा, मतलब मैं समझा नहीं आप क्या कहना चाहते हैं। चलिए फटाफट से डियर देखते हैं जो वीकली करंट अफेयर्स था हमारा सेशन, उस सेशन में कितने मार्क्स गेन किए हमारे एस्पिरेंट्स ने। चलिए बात करते हैं, सबसे पहले नाम आ रहा है शीतल सिंह का। देखिए किसी का पहले बात नहीं होता, बस ये है कि जो लिस्ट में पहले आ गया कमेंट बॉक्स में, उसका जब मैंने स्क्रीनशॉट्स लिए हैं तो वहीं पे मिल गया, ठीक है। तो सबसे पहले मार्क्स देखिए, शीतल सिंह बता रही है फिफ्टी में फोर्टी टू मार्क्स इन्होंने गेन किए हैं, good dear, very good. Next is Rohit Kumar बता रहे हैं forty two marks, very good dear. फिर इसके बाद में शैलेंद्र सिंह बोल रहे हैं forty six, very good dear, है ना। चलिए।
फिर नेक्स्ट हम चलते हैं डियर, अंशुल सिंघानिया बोल रहे हैं, अंशुल बोल रहे हैं 43 मार्क्स है, वेरी गुड। प्रिंस राज बोल रहे हैं 46 है, सीनू तिवारी 48 बता रही है, पवन कुमार 44 बता रहे हैं, very good dear. Next is इसके बाद सुमित कुमार बोल रहे हैं 43 मार्क्स हैं, आस्था के 45 मार्क्स आए हैं कल के सेशन में। और इसके बाद में रितिका बोल रही है 43 मार्क्स हैं, गुड डियर, वेरी गुड। इसके बाद में रितिका 43 हो गए। इसके बाद रजत बोल रहे हैं 47 मार्क्स हैं, गरिमा 48 मार्क्स बोल रही हैं, very good dear, very good, बहुत अच्छे। चलिए इसके साथ हम लोग देखें डियर फिफ्टी मार्क्स, फिफ्टी, फोर्टी मार्क्स बोल रहे हैं, भक्ति सागर नाम से हैं, सुरभि सिन्हा 47 मार्क्स गेन किए, वेरी गुड डियर। इसके बाद में डियर नेक्स्ट हम चलें तो श्यामोलिमा फूकन 48 मार्क्स बोल रही है, बहुत अच्छे dear, very good. Harshal Solanki 45 marks बोल रहे हैं, very good dear. English Vinglish नाम से हैं, 29 मार्क्स बोल रहे हैं, keep it up dear. Next हम बात करें अनिकेत बशक बोल रहे हैं 40 मार्क्स हैं, बहुत अच्छे। वर्मा आशीष बोल रहे हैं 47 मार्क्स है, बिल्कुल। सूर्या गुप्ता जी 41 मार्क्स बोल रहे हैं, बहुत अच्छे डियर। नेक्स्ट चलें तो शशांक जायसवाल बोल रहे हैं 41 मार्क्स, बहुत अच्छे डियर। तो ये आपका वीकली Current Affairs में जो भी आपने मार्क्स गेन किए वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, ठीक है डियर, बिल्कुल बहुत अच्छे सर की, हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे। चलिए जय हिंद बिल्कुल बोल रहे हैं, जय हिंद डियर, जय हिंद डियर, है ना। 43 है सर। प्रभु की माया, बिल्कुल प्रभु की माया के नाम से हैं और 43 मार्क्स ये बोल रहे हैं डियर, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम से आप भी वीकली Current Affairs के सेशन में जब भी हो तो मेन कमेंट बॉक्स में अपने मार्क्स जरूर बताया करें। काजल सिंगल बोल रही है 34 आया था, ठीक है डियर, आपने कमेंट बॉक्स में बताया होगा तो आपका नाम लिया गया होगा डियर, बहुत अच्छे। काजल भी आ चुकी है, बिल्कुल बहुत अच्छे, है ना। चलिए तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को, चलते हैं आज की फर्स्ट न्यूज की तरफ। तो फर्स्ट न्यूज डियर बहुत ही सिंपल सी आ रही है, शायद आपने भी सुनी हो, अगर आपने न्यूज वगैरह सुनी होगी या न्यूज़पेपर्स वगैरह उठा के देखा होगा तो आपने सुना होगा डियर। जीएसटी काउंसिल की अभी हाल ही में मीटिंग हुई है, है ना, जीएसटी काउंसिल की अभी हाल ही में मीटिंग हुई है और हाल ही में मीटिंग में यहां पर बोला गया है कि 28% टैक्स कर दिया गया है, किस पर? ऑनलाइन गेमिंग पर। ऑनलाइन गेमिंग पर टैक्स कर दिया गया है 28%। अब देखो डियर यहां पर इंपॉर्टेंट क्या होने वाला है, यहां पर इंपॉर्टेंट ये होने वाला है कि टैक्स 28% कर दिया गया, ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, है ना, ये सिंपल सी बात है, ये बिल्कुल टॉप हेडलाइन है कि भाई 28% जो है टैक्स कर दिया गया है। अब इंपॉर्टेंस यहाँ पे ये आता है कि भाई इफेक्ट में कब से आया, यहां से क्वेश्चन बनेगा तो यही बनेगा, क्योंकि ये तो बहुत अधिक सभी ने सुन लिया कि भाई जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई, जीएसटी काउंसिल, जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई है, ऑनलाइन गेमिंग के लिए टैक्स कितना 28% कर दिया गया है, 28% कर दिया गया है online gaming, online gaming, online gaming के लिए कितना कर दिया गया है, 28% कर दिया गया है। इफेक्ट में कब से आएगा डियर? फर्स्ट अक्टूबर 2023, फर्स्ट अक्टूबर 2023। ये डेट आपको थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखनी है। जो भी न्यू वीयर है डियर, मैं उनकी जानकारी के लिए बता दूं, तो एक कॉपी, एक नोट्स, एक डायरी कोई भी लेकर बैठ जाइए। आपको daily current affairs की 8 से 10 जो भी न्यूज डिस्कस हो रही है वो आपको कंटिन्यू किसमें बनानी है, आपको नोट्स के रूप में वो कॉपी डेली का डेली आपको यूज करनी है जब भी आप सेशन में कनेक्ट हो। और किस तरह से आप न्यूज को कनेक्ट करते जाएंगे डियर, पॉइंट्स के बिहाफ पे। जैसे देखो इस न्यूज को मैंने कैसे कनेक्ट किया, आपने एक तरफ लिख दिया जीएसटी काउंसिल, है ना, जैसे मैंने ये लिखा हुआ है, इसी तरह से आपको न्यूज को कनेक्ट करते चलना है। जितने भी पॉइंट आएंगे हम इसी तरह से फिगर के फॉर्मेट में उसको कनेक्ट करते चलेंगे, जिससे आप आसानी से उसको रिवीजन कर पाए, आसानी से रिकॉल कर पाए और न्यूज को हमेशा ध्यान रख पाए, है ना। न्यूज हमेशा आप ध्यान रख पाए और फाइनली उसे कनेक्ट कर पाए, ठीक है। तो इस वजह से हम थ्योरी के पार्ट को ना लेकर, थ्योरी का पार्ट तो रहता ही है, लेकिन इस थ्योरी के पार्ट को पॉइंट के थ्रू हम कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। जो हमारे न्यू व्यूअर हैं वो बिल्कुल समझ पा रहे हैं, जो पुराने व्यूअर हैं उनको पता है, जो भी न्यू व्यूअर हैं डियर मैं उनकी जानकारी के लिए बता रहा हूं। आप इस तरह से न्यूज को, थ्योरी के पॉइंट्स को पॉइंट्स में कनेक्ट करके आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। जीएसटी काउंसिल 28% कर दिया गया है यहां पर जीएसटी, किस पर? ऑनलाइन गेमिंग पर। अब यहां पर थोड़ा सा जो डेप्थ में क्वेश्चन बनेगा डियर, वो ये बनेगा, हम डेट्स वगैरह बहुत ज्यादा याद नहीं रख पाते, तो इस वजह से हमसे वही पूछ देगा कि ये इफेक्ट में कब से आएगा। तो इफेक्ट में आएगा फर्स्ट अक्टूबर 2023। तो बस डायरेक्टली आपको यही फिगर बना लेना है, ठीक है, बस यही आपको फिगर बना लेना है। बहुत जल्दी मिलेगा काजल, बहुत जल्दी मिलेगा। GST council online gaming first October 2023, ठीक है। चलिए बहुत सिंपल हो गया डियर, चलिए बहुत अच्छा हो जाएगा डियर, बहुत अच्छा हो जाएगा। आप केवल सेशन के साथ कनेक्ट रहें, अप्रॉक्स दो तीन दिन में ही आपको इफेक्ट दिखेगा कि हाँ मुझे चीजें समझ आ रही हैं, मैं कनेक्ट कर पा रहा हूं, है ना। चैनल ऑफ नॉलेज के नाम से जो भी है डियर, आप कनेक्ट रहेंगे, दो से तीन दिन में ही आपको लगेगा कि हाँ मुझे समझ आ रहा है। और अप्रॉक्स वन वीक तक रहेंगे तो आपको इफेक्ट भी दिखेगा। जब आप वीकली Current Affairs के सेशन में जो मैं एमसीक्यूज लेकर आता हूं, क्वेश्चंस लेकर आता हूं, आप उसके आंसर कर पाओगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा, है ना। और जब कॉन्फिडेंस आएगा फिर तो आप सब शेर हैं, कुछ भी कर सकते हैं, है ना। हम एक बिल्कुल, चलिए नेक्स्ट देखिए क्या पॉइंट है भाई। फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमन जी का कहना है कि ऑनलाइन गेमिंग पर 28% टैक्स 1 अक्टूबर से प्रभावी होगा। जैसा अभी मैंने देखा 1 अक्टूबर से क्या हो जाएगा, प्रभावी हो जाएगा। जीएसटी परिषद ने the GST Council has decided to impose 28% tax on the full face value of the bets. जो भी फुल फेस वैल्यू होगी, जो भी अंकित मूल्य होगा डियर, जो भी अंकित मूल्य होगा उस पर आपका placed online gaming, casinos and horse racing and इस तरह का कुछ भी कोई भी गेम हो, वहां पर आपका 28% आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा बस टेक ऑफ टाइम, थोड़ा सा टाइम आपको देना होगा, है ना। जो भी न्यू ईयर है थोड़ा सा आप टाइम देंगे तो आप अपने इंप्रूवमेंट देखेंगे, देखेंगे, देखेंगे और बिल्कुल देखेंगे, ठीक है। 99.99% आप अपने में इंप्रूवमेंट देखेंगे। चलिए इसी के साथ चलते हैं डियर हम लोग नेक्स्ट न्यूज की तरफ, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी न्यूज थी, है ना। फर्स्ट न्यूज हमारी बहुत ही सिंपल सी थी, आपको 28% ध्यान रखना है। जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई है ऑनलाइन गेमिंग को लेकर, और यहां पर का कब से इफेक्ट में आएगा, फर्स्ट अक्टूबर 2023 से। तो I hope ये वर्बली ही आपको तैयार हो गई होगी, ठीक है। ओके डियर, जिनका भी एग्जाम है, है ना, बिल्कुल आप सेशन को देखें। और सेशन से क्या होता है, एक आप फ्रेशअप होते हैं, एक फ्रेशअप होते हैं। करंट अफेयर एक ऐसा होता है अवेयरनेस, जैसे होता है ना घर पे क्या होता है, आपने देखा होगा आपके पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स भी ब्रेकफास्ट वगैरह करते हैं, न्यूज़पेपर लेके बैठते हैं, फ्रेश अप हो लेते हैं, देख लेते हैं देश दुनिया में क्या चल रहा है। और ये देश दुनिया में इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपकी देश दुनिया इसी से डिसाइड होनी है। आपकी देश दुनिया किससे डिसाइड होनी है? एग्जाम से। और एग्जाम में क्या आना है? करंट अफेयर। तो आपकी देश दुनिया कहां से डिसाइड होगी? Current अफेयर से डिसाइड होगी, है ना। ग्रैंड पेरेंट्स और हमारे जो पेरेंट्स होते हैं, फाइनली आप देखते हैं ब्रेकफास्ट वगैरह करते हैं, न्यूज़पेपर लाइए, न्यूज़पेपर देख लेते हैं देश दुनिया में क्या चल रहा है, है ना। और यहाँ पे आपके लिए आपके लाइफ में क्या चलने वाला है, आपकी लाइफ देश दुनिया कैसी होने वाली है, ये आपके लिए करंट अफेयर्स ही क्या करेगा, डिसाइड करेगा, है ना। और ये होता है रेगुलर हम यहाँ पर नहीं हो पाते, तो रेगुलर होना सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट है रेगुलर होना और थोड़ा सा नोट्स क्रिएट करते चलना। सेशन के साथ ही आप नोट्स क्रिएट करते चले, इसके अलावा अदर से आपको टाइम देने की रिक्वायरमेंट नहीं है, है ना। बस नोट्स वगैरह थोड़ा बहुत पंद्रह से बीस मिनट आधा घंटा आपका जाएगा कंपाइलेशन करने में, जो भी चीजें हम डिस्कस कर रहे होंगे, है ना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज डियर देखिए क्या बोल रहे हैं, नया सवेरा स्कीम। नया सवेरा स्कीम भाई क्या है, इस पर हम बात करेंगे। नया सवेरा स्कीम देखो, अब यहीं पर मैं आपके साथ डिस्कस कर दूं dear, ministry of minority affair जो अल्पसंख्यक मंत्रालय है हमारा, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स है, इसके द्वारा एक ये शुरू की गई स्कीम है नया सवेरा स्कीम। यहां के लिए ठीक है, यहां के लिए क्या होता है कि नया सवेरा स्कीम जो डियर है ये मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के द्वारा शुरू की गई है। इसके द्वारा क्या किया जाता है, इसके द्वारा जो भी माइनॉरिटी अफेयर्स यानी जो भी माइनॉरिटीज हैं उनको सपोर्ट करने के लिए, उनके स्टूडेंट्स को, उनकी एजुकेशन के लिए, उनकी शिक्षा के लिए क्या किया जाता है, फंड प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, फंड प्रोवाइड किया जाता है, फंड प्रोवाइड किया जाता है, गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करती है, है ना, और बहुत ही अच्छे तरीके से जिससे उनको भी आ, सही अवसर मिल सके, अपनी अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब कर सके। तो ये माइनॉरिटी अफेयर्स के द्वारा शुरू की गई एक स्कीम है नया सवेरा योजना is a scheme launch by the ministry of minority affairs. ठीक है यार, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक योजना है नया सवेरा स्कीम। क्या इसमें पॉइंट्स होने वाले हैं, क्या चीजें होने वाली है, हम लोग बिल्कुल इसको देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं। First is minority affairs ministry minister Smriti Irani ji की बात करें तो उन्होंने लोकसभा के एक आंसर में भी भाई फाइनली ये बात बोली थी, अभी अभी इसीलिए ये न्यूज में है। और यहां पर इन्होंने क्या किया है, बताया है कि जो ये स्कीम है इसके जरिए कितने स्टूडेंट्स को फायदा हुआ है, ये भी बात यहां पर बोली गई है, ये भी बात यहां पर बोली गई है डियर। वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड अल्पसंख्यक छात्रों को फायदा हुआ है। नया सवेरा योजना अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक योजना है। तो डियर किस तरह से आप इसे कनेक्ट करेंगे, सबसे पहले तो भाई आप सबसे पहले नया सवेरा स्कीम, नया सवेरा स्कीम, ठीक है, ये किसके अन, आ, किस मिनिस्ट्री के अंदर में आएगी, तो मिनिस्ट्री ऑफ किसके लिए है, अल्पसंख्यक, है ना, तो ministry of ministry of Minority Affairs, Ministry of Minority Affairs, Naya Savera scheme, ठीक है, नया सवेरा योजना या Naya Savera scheme is a scheme launch by the Ministry of Minority Affairs के द्वारा शुरू की गई है। और यहां पर अभी हाल ही में स्मृति ईरानी जी के द्वारा क्या बताया गया है, one lakh twenty thousand minority students को यहां से क्या हुआ है, फायदा हुआ है, माइनॉरिटी स्टूडेंट्स, ठीक है रियर, बेनिफिटेड, बेनिफिटेड, ठीक है, बेनिफिटेड। चलिए इसके बाद में डियर हम लोग नेक्स्ट चलें, नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं क्या पॉइंट बोलने वाले हैं। इतना हमें एज अ इंफॉर्मेशन यहाँ पे ध्यान रखना है, है ना, इतना हमें इंफॉर्मेशन ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए क्या बोल रहे हैं, the ministry has launch the Naya Savera scheme, free coaching and allied schemes, free coachings provide करने का काम एंड बहुत सारे इसके साथ ही अलाइड स्कीम्स लेकर आती है। तो assist students candidate belong to six notified minority communities, कौन कौन सी माइनॉरिटी कम्युनिटीज को यहाँ पर रखा गया है डियर, है ना, वो हम देख लेते हैं। माइनॉरिटी कम्युनिटीज में सिख हैं आपके, जैन हैं, मुस्लिम हैं, क्रिश्चियन हैं, बुद्धिस्ट हैं एंड आपके पारसी हैं, एंड आपके पारसी समुदाय के लोग हैं, ठीक है। तो special coaching for the qualifying examination is implemented, Sikh, Jain, Muslim, Christian, Buddhist and Parsi, ये आपके यहां पर लिए गए हैं, ठीक है। तो ये अभी हाल ही में बिल्कुल लोकसभा में ये अपने आंसर में स्मृति ईरानी जी ने क्या किया, मेंशन किया और इसको बोला है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलें तो देखिए क्या बोल रहे हैं, admission to technical and professional courses and competitive examination for the recruitment of group A, B, C services and other equivalent post under the central and state government, including public sector undertakings, banks and railways. The scheme was implemented across the country through empaneled project implementing agencies, PIAS. PIAS का भाई थोड़ा सा फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, है ना, project implementing agencies, project implementing agencies. जो भी न्यूज है वो पूरी तरीके से मैंने आपको पॉइंट्स बाय पॉइंट बता दी है, और है ना, और कोई ऐसा पॉइंट यहां पर।
ठीक है, बिल्कुल ये न्यूज पर फोकस करें। हम सारे क्वेश्चंस आपके ऐसा करते हैं, क्वेश्चंस के लिए एक टाइम रखते हैं। क्वेश्चन जब हम आपके क्या डिस्कस करते हैं, न्यूज जब डिस्कस कर लेते हैं, न्यूज के बाद में हम आपके सारे क्वेश्चंस ले लिया करेंगे। जैसे अभी कुछ क्वेश्चन किए हैं, एमटीएस में कितना करंट अफेयर था डियर, ये कोई फिक्स नहीं होता, लेकिन अगर हम देखें तो एवरेज 40 से 45% तक के क्वेश्चन करंट अफेयर के होते हैं। यानी अगर 100 क्वेश्चन आ रहे हैं जीएस में आपके, तो उसमें से 40 क्वेश्चन आपको करंट अफेयर मिलेगा। अगर 50 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 20 क्वेश्चन अप्रॉक्स आपको करंट अफेयर के मिल सकते हैं। ऐसा माना जाता है, ये कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। करंट अफेयर कोई फिक्स नहीं होता डियर, करंट अफेयर से कनेक्ट करते हुए ही क्वेश्चन भी बनते हैं, ये बात भी समझिए। कई बार मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अगर इंडियन पॉलिटी से, कॉन्स्टिट्यूशन से कोई क्वेश्चन आया है तो वो क्वेश्चन इस वजह से आया क्योंकि वो अभी हाल ही में चर्चा में चल रहा होगा, वो बर्निंग इशू होगा, है ना। इसी वजह से किसी भी एग्जाम में करंट अफेयर फिक्स नहीं होता, है ना, लेकिन प्रीवियस Exams के सिनेरियो को देखते हुए हम बताते हैं, ठीक है। तो न्यूज के बाद में हम सारे सारे क्वेश्चंस आपके ले लेंगे। आरआरबी एग्जाम में भी पूछा है अभी किसी ने कि आरआरबी एग्जाम में जनरल कैटेगरी को कितने मार्क्स लाने होंगे, प्लीज सर बताएं। देखिए जनरल कैटेगरी के लिए ऐसा कुछ भी फिक्स नहीं होता, एग्जाम अगर आपका लेवल जिस तरह से आ रहा है उसी तरह से डिसाइड होता है, ठीक है। न्यूज के बाद में हम लोग आपके सारे क्वेश्चंस लिया करेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत ज्यादा ऐसे क्वेश्चंस करेंगे तो हमारी न्यूज हैम्पर होगी और हमें समझने में भी प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो अभी न्यूज पे फोकस करते हैं, फिर इसके बाद में जैसे ही न्यूज सारी हमारी कंप्लीट होगी हम आपके क्वेश्चंस ले लेंगे। फटाफट से आप अपने क्वेश्चंस कर दीजिएगा, ठीक है, है ना। तो वेटेज बढ़ रहा है करंट अफेयर का, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, क्वालिटी हो, जो भी आपका न्यूज में रह रहा होता है वहीं से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बना जाए। अब सपोज करो एसएससी का एग्जाम होना है, है ना, हाल ही में क्या हुआ कि भाई नो कॉन्फिडेंस मोशन आया, या आपका क्या प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो गया। अब आपके एग्जाम में पूछ दिया, बताइए प्रेसिडेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ दिया। अब आप कहोगे क्वेश्चन आया पॉलिटी से, लेकिन आया क्यों? क्योंकि करंट में भी प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ था, इस वजह से पूछा गया। समझ रहे हो बात को? तो इस तरह से क्वेश्चन की फ्रेमिंग होती है। चलिए नेक्स्ट चलें, देखो यहाँ पर कुछ डेटा भी दिया है। 1920 में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने एलोकेट किए थे, 9580, 9580। अगर हम 2020-21 की बात करें तो 5300, 2020-21 ये बता रहे हैं dear. This information was given by the ministry minister of minority affairs Smriti Irani, Smriti Jubin Irani in a written reply इन्होंने लोकसभा में 3 अगस्त को किया है फाइनली, ठीक है डियर। तो ये as a information I hope नया सवेरा स्कीम, नया सवेरा योजना क्या है, किससे रिलेटेड है, ये आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। नेक्स्ट चले डियर, नेक्स्ट देखिए न्यूज आ रही है हमारी आरबीआई से। आरबीआई ने अप्रूवल दिया है, अमलगमेशन हुआ है। अमलगमेशन किसका किसका हुआ है डियर? अमलगमेशन हुआ है नव निर्माण कोऑपरेटिव बैंक, नव निर्माण कोऑपरेटिव अर्बन बैंक और राजधानी कोऑपरेटिव अर्बन बैंक का। बहुत ही सिंपल सा सीधा सा न्यूज है। आरबीआई ने राजधानी कोऑपरेटिव बैंक के साथ नव निर्माण कोऑपरेटिव बैंक के अमलगमेशन को मंजूरी दी है। देखिए डियर, अमलगमेशन क्या होता है? अमलगमेशन जब किसे बोलते हैं, अमलगमेशन जो ये टर्म निकल कर आता है, ये कब निकल कर आता है? अमलगमेशन अमलगमेशन का मतलब होता है जब एक ही सेक्टर में या एक ही फील्ड में काम करने वाली दो कंपनीज आपस में मिलकर काम करती हैं, दो कंपनीज हो, कोई भी सेक्टर हो, है ना, जब एक ही सेक्टर में काम करने वाली दो कंपनीज या इंस्टीट्यूशंस आपस में मिलकर एक साथ मिलकर काम करते हैं तो उसको हम अमलगमेशन बोल देते हैं, तो उसको हम अमलगमेशन बोल देते हैं। एक्वाजिशन क्या होता है? अधिग्रहण। अधिग्रहण होता है जब कोई बड़ी कंपनी किसी छोटी कंपनी को एक्वायर कर लेती है, अधिग्रहित कर लेती है, खरीद लेती है, तो उसका मैक्सिमम शेयर परचेज कर लेती है, है ना, हंड्रेड परसेंट शेयर उसका परचेज कर लेती है, it is called acquisition बोलते हैं, एक्वाजिशन बोलते हैं। मर्जर क्या होता है? मर्जर होता है जो भी ओनर होता है, है ना, ओनर होता है उसकी बहुत सारे वर्क्स कर रहे होते हैं, तो वो आपस में जो लॉस में चल रहा होता है या जो ज्यादा प्रॉफिट में होता है या कम प्रॉफिट में होता है उसको आपस में मर्ज करने का काम करते हैं। जैसे बैंकों के मर्जर हमें देखने को मिले। मर्जर की बात करें डियर, तो भाई मर्जर अगर हम बात करें 2017 कुछ मर्जर आपको ध्यान रखने चाहिए। 2017 में मर्ज, 2017 में किस बैंक में मर्जर हुआ था? एसबीआई में। एसबीआई में कितने बैंक्स मर्ज हुए थे? सिक्स, फाइव एसोसिएट और एक भारतीय महिला बैंक। 2019 की बात करें तो कितने, किसमें मर्जर हुआ था? बैंक ऑफ बड़ौदा में। कितने बैंक मर्ज हुए थे? दो बैंक मर्ज हुए थे, देना और विजया। फिर 2021 की बात करें तो ये मेगा मर्जर डियर कहलाता है और इसमें चार बैंकों में मर्जर हुआ था। कितने बैंकों में मर्जर हुआ था? चार बैंकों में मर्जर हुआ था। और कितने बैंक मर्ज हुए थे? सिक्स, है ना। पीएनबी में मर्जर हुआ, पीएनबी में दो बैंक मर्ज हुए थे, केनरा बैंक में एक बैंक, सिंडिकेट बैंक मर्ज हुआ था, है ना, और इंडियन बैंक में एक बैंक मर्ज हुआ था आपका इलाहाबाद बैंक, ठीक है, इंडियन बैंक में। और इसके बाद यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में दो बैंक मर्ज हुए थे, ठीक है डियर। तो ये चार बैंक थे जिनमें मर्जर हुआ था 2021 में। चलिए इसी के साथ डियर हम चलते हैं नेक्स्ट इस नेक्स्ट देखिए क्या वही पॉइंट बोल रहे हैं जो अभी हमने डिस्कस किया यहाँ पर, है ना। RBI established in which year? RBI dear establish कब हुआ? 1935 हुआ है। एक्ट कब आया था? 1934 में, ठीक है, 1934 में by the Hilton Young committee, ठीक है। चलिए तो ये न्यूज देखते हैं, सिनेरियो क्या बोल रहे हैं। The reserve bank of India ने सैंक्शन कर दिया है स्कीम ऑफ अमलगमेशन, है ना, स्कीम ऑफ अमलगमेशन आरबीआई ने अप्रूव कर दिया है, आरबीआई अप्रूव्ड, आरबीआई ने सैंक्शन कर दिया है, है ना, मंजूरी दे दी है, यानी हम बोल सकते हैं अप्रूव्ड, आरबीआई ने अप्रूव कर दिया है। अप्रूव्ड क्या अप्रूव कर दिया है? अमलगमेशन अप्रूव कर दिया है, अमलगमेशन, अमलगमेशन अप्रूव कर दिया है। और अमलगमेशन किसके किसके बीच है भाई? नवनिर्माण, नवनिर्माण कोऑपरेटिव, नवनिर्माण कोऑपरेटिव अर्बन बैंक, ठीक है, and Rajdhani and Rajdhani cooperative bank limited. ठीक है, इन दोनों का अमेलगमेशन हो गया। डायरेक्टली एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से आपका फ्रेम होगा। ठीक है, तो बताइए आरबीआई के द्वारा अभी हाल ही में कौन दो बैंकों का अमेलगमेशन हुआ है? तो Navnirman cooperative urban cooperative bank और राजधानी कोऑपरेटिव बैंक का क्या हो गया है, अमेलगमेशन हो गया है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलें तो अर्बन बैंक लिमिटेड जो दोनों ही हैं यार, ये हैदराबाद बेस्ड हैं। कहां पर बेस्ड हैं? हैदराबाद बेस्ड हैं, हैदराबाद बेस्ड है। तो रियल जैसे मैंने फिगर बनाया फर्स्ट फिगर, उसी फिगर में आप चीजें कनेक्ट करते चलिएगा। हैदराबाद बेस्ड है। The branch of the Navnirman Cooperative Urban Bank Limited will function as a branch of Rajdhani Cooperative Bank Limited. तो नवनिर्माण सहकारी बैंक लिमिटेड की शाखा जो है वो राजधानी सहकारी सहकारी की शाखा के रूप में कार्य करेगी। यानी नवनिर्माण कोऑपरेटिव बैंक जो लिमिटेड है इसमें अमलगमेशन हो गया है किसका? राजधानी सहकारी, राजधानी कोऑपरेटिव बैंक का। ठीक है, राजधानी कोऑपरेटिव बैंक का, राजधानी कोऑपरेटिव बैंक का अमलगमेशन हो गया है किसमें? नवनिर्माण सहकारी शहरी बैंक लिमिटेड में। ये न्यूज इतनी क्लियर है, फटाफट से बताइए, इतना न्यूज, ये न्यूज क्लियर है आप सभी को? ये न्यूज क्लियर है? यहां पर कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन यहां तक, यहां तक अगर क्लियर है तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में एक बार यस करें, फटाफट से कमेंट बॉक्स में यस करें एक बार। यहां तक क्लियर है तो इसके साथ ही हम लोग चलते हैं नेक्स्ट is, है ना डियर। बिल्कुल जो अभी हमने मर्जर डिस्कस किया, इससे पहले भी हम लोगों ने आ, काफी टाइम हो गया मर्जर, एक बार डिटेल में हम लोग फिर से एक बार कभी डिस्कस कर लेंगे अभी, है ना, न्यूज के बाद में। स्टैटिक फैक्ट के पार्ट पे हमने डिस्कस किया था। फटाफट से बताइए न्यूज क्लियर है इतनी, ये न्यूज क्लियर है तो फटाफट से हम लोग चलते हैं आगे। नेक्स्ट is बहुत ही सिंपल सी न्यूज है ना, हैदराबाद बेस्ड दोनों ही बैंक हैं और अमलगमेशन हुआ है राजधानी सहकारी बैंक लिमिटेड का, राजधानी कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का किसमें? नवनिर्माण सहकारी शहरी बैंक में। ठीक है, चलिए बिल्कुल बहुत अच्छे, क्लियर बोल रहे हैं सभी लोग, क्लियर बोल रहे हैं, यस बोल रहे हैं, ओके वेरी गुड। चलिए बहुत अच्छे, यहाँ पर शशांक यस बोल रहे हैं, सामुलिमा यस बोल रही हैं, सरिता, रिया, बिल्कुल राधे कृष्णा यस बोल रहे हैं, सुरभि यस बोल रही हैं, सिमरन यस बोल रही हैं, अंशिका यस बोल रही हैं। चलिए बहुत अच्छे, चलिए चलते हैं नेक्स्ट इस। नेक्स्ट देखिए क्या न्यूज आ रही है, बहुत ही सिंपल सा न्यूज आ रहा है। NLC, NLC along with UP government to set up 1980 megawatt thermal plant. भाई एनएलसी जो कि आपकी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, ये डियर यूपी गवर्नमेंट के साथ मिलकर 1980 मेगावाट का थर्मल प्लांट स्थापित कर रही है। अब डायरेक्टली यहां पर क्वेश्चन यही बनेगा, डायरेक्टली यहां पर क्वेश्चन यही बनेगा कि बताइए अभी हाल ही में एनएलसी के द्वारा 1980 मेगावाट थर्मल प्लांट कहां पे एस्टेब्लिश किया जा रहा है? तो यूपी गवर्नमेंट में एस्टेब्लिश, यूपी गवर्नमेंट के आ, साथ मिलकर ये एस्टेब्लिश किया जा रहा है। कहां पर एस्टेब्लिश हो रहा है, कितना अमाउंट है, सारे पॉइंट्स हम one by one one by one देखेंगे। चलिए बात करें एनएलसी इंडिया लिमिटेड की, तो NLC India limited, NLC India limited क्या एस्टेब्लिश कर रहा है? Thermal power plant, thermal power plant establish कर रहा है। और डियर अगर हम बात करें तो कितने मेगावाट है? 1980 मेगावाट। डियर मैं सही हूं ना, गलत तो नहीं हूं भाई, क्योंकि मेरे से भी गलती होती है, बिल्कुल बहुत ज्यादा होती है। 1980 मेगावाट है ना, 1980 मेगावाट, ठीक है, यही तो था, हाँ बिल्कुल 1980 मेगावाट, बिल्कुल सही हूं, है ना, 1980 मेगावाट है। अमाउंट कितना है डियर, तो अमाउंट में भाई कंफ्यूज मत होना ना, तो 1980 करोड़ कर दो, ऐसा नहीं है। अमाउंट देखो कितना है, 19,406 करोड़, 19,406 करोड़। इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा कि स्टार्टिंग के दोनों ही आपके जो टेन, टेन डिजिट्स हैं वो आपके 19 ही है। 1980 वो 4 डिजिट है, यहाँ पे 5 डिजिट है, ठीक है, ध्यान रखिएगा भाई। 19,406 करोड़, 19,406 करोड़। तो अब देखो डियर 3 पॉइंट हो गए, जो भी न्यू वियर हैं या पुराने वियर भी हैं हमारे, बहुत आसानी से समझ सकते हैं। एनएलसी इंडिया लिमिटेड ने यूपी गवर्नमेंट के साथ मिलकर एक थर्मल पावर प्लांट बनाया जा रहा है, एस्टेब्लिश किया जा रहा है, जो कि इस लास्ट के इस, इस ईयर के लास्ट तक अपनी सेवाएं शुरू कर देगा, यानी बिजली उत्पादन शुरू कर देगा। ये थर्मल पावर प्लांट जो एस्टेब्लिश किया जा रहा है ये कितने मेगावाट का है? ये 1980 मेगावाट का है और इसका कॉस्टिंग कितनी आ रही है? 19,406 करोड़ आ रही है। ये थर्मल पावर प्लांट कहां बनाया जा रहा है? यूपी में। तो यूपी में डियर कानपुर के पास घाटमपुर जगह है, वहां पर ये थर्मल पावर प्लांट क्या किया जा रहा है? तैयार किया जा रहा है। कानपुर में घाटमपुर एक जगह है, वहां पर ये थर्मल पावर प्लांट प्रिपेयर हो रहा है और ईयर के लास्ट तक ये अपनी सर्विसेज देना शुरू कर देगा। ठीक है, I hope बिल्कुल इतना आपको क्लियर होगा, जहां तक मैं समझ पा रहा हूं आपको बिल्कुल ये पॉइंट क्लियर होगा। ठीक है, लोकल प्लेस का अगर नाम पूछें तो आप घाटमपुर बता सकते हैं, यूपी में कानपुर, कानपुर में घाटमपुर। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे क्या बात कर रहे हैं भाई। 1980 मेगावाट के प्लांट में 660 मेगावाट की 3 इकाइयां होंगी। भाई कितनी इकाइयां? 660 मेगावाट की 3 इकाइयां होंगी। ठीक है, 3 इकाइयां होंगी। ठीक है, परियोजना का पहला चरण इस साल के अंत तक बिजली पैदा करना शुरू कर देगा। परियोजना का जो पहला चरण है ये इस साल के अंत तक बिजली उत्पादन क्या कर देगा? शुरू कर देगा। क्लियर है इतनी बात? 3 फेजेस यहां पे रखे गए हैं 660 मेगावाट के। ठीक है डियर, 660 मेगावाट के, और टोटल अगर हम बात करें तो 1980 मेगावाट आ जाएगा। अमाउंट कितना है? 19,406 करोड़, 19,406 करोड़। बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगी आपको न्यूज, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट is देखो, this thermal plant will cost one nine.
406 crore. The plant come up Ghatampur near Kanpur in Uttar Pradesh. ठीक है, चलिए बहुत अच्छे डियर, I hope बिल्कुल क्लियर होगी। चलिए चलते हैं इसी के साथ ही नेक्स्ट न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज डियर देखिए क्या निकल कर आ रही है भाई, अपॉइंटमेंट निकल कर आ रहा है। जो भी इंडियन ओरिजिन होते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देखिए अपॉइंटमेंट बहुत सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन जब भी आपने देखा होगा अगर कोई इंडियन अमेरिकन है, कोई इंडियन ओरिजिन का है, है ना, तो वो बहुत ही नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये नाम निकल कर आ रहा है सोहिनी सिन्हा जी का। सोहिनी सिन्हा, अगर दो से तीन बार हम नाम ले लेते हैं तो फाइनल हमें तैयार हो जाता है। नाम आ रहा है डियर सोहिनी सिन्हा जी का। सोहिनी सिन्हा, सोहिनी सिन्हा जी जो हैं डियर, ये आपकी अपॉइंट की गई हैं कहां पर, एफबीआई स्पेशल एजेंट, है ना, FBI special agent. Indian American Sohini Sinha named special agent charge in FBI. FBI, FBI क्या है फटाफट बताएं, अभी हम बिल्कुल डिस्कस करेंगे। अगर आप में से कोई पता है, किसी को पता है तो फटाफट बताने का कष्ट करें, है ना। एफबीआई बात करें और ये स्पेशल एजेंट बनी है, स्पेशल एजेंट सोहिनी सिन्हा। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट इस। तो Indian American, Indian American Sohini Sinha, Sohini Sinha has assumed the role of the special agent in charge of the Salt Lake City. भाई अगर हम बात करें ये स्पेशल एजेंट बनी है, स्पेशल एजेंट, स्पेशल एजेंट है ना, स्पेशल एजेंट कहां पर है ये dear, Salt Lake City, Salt Lake City, city का नाम भी पूछा जा सकता है, साल्ट लेक सिटी में है ना, Salt Lake City field office, Salt Lake City field office, field office special agent. ठीक है, appointed by FBI, FBI that is Federal Bureau of Investigation, Federal Bureau of Investigation. ठीक है dear, Federal Bureau of Investigation, Federal Bureau of Investigation है ना। डायरेक्टर क्रिस्टोफर रे ने इनको क्या किया है, स्पेशल एजेंट का इनका अपॉइंटमेंट को क्या किया है, अनाउंस किया है। किसने अनाउंस किया है, क्रिस्टोफर रे ने। ठीक है, क्रिस्टोफर रे ने, जो कि यहां पे क्या है, डायरेक्टर हैं क्रिस्टोफर रे।
क्रिस्टोफर रे। ठीक है डियर, बिल्कुल I hope इतना पॉइंट आपको क्लियर होगा, है ना, बिल्कुल बहुत अच्छे। ठीक है, फोकस करते चलेंगे न्यूज पर। देवाशीष सेठी भी बिल्कुल जुड़े हुए हैं। देखिए देवाशीष सेठी ने बिल्कुल federal, uh, bureau of investigation full form बताया, शशांक जायसवाल ने जी ने बताया है, बहुत अच्छे, है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलें, क्या बोल रहे हैं, she becomes the fortieth sovereign to undergo the prestigious, uh, coronation ceremony at the renowned, uh, Westminster Abbey. Uh, भाई वह प्रसिद्ध वेस्टमिनिस्टर एबे के प्रतिष्ठित राज्याभिषेक समारोह से गुजरने वाली चालीसवीं संप्रभु बन गई है। देखो अब इतना हमें डिटेल में नहीं जाना है, लेकिन अगर ये पूछा जाए किस नंबर की है तो डियर ये फोर्टीथ है। ठीक है, किस नंबर की है, फोर्टीथ है। ठीक है, डायरेक्टर ऑफ एफबीआई, बिल्कुल डायरेक्टर ऑफ एफबीआई डियर अगर हम बात करें तो डायरेक्टर ऑफ एफबीआई फील्ड कार्यालय के प्रभारी विशेष एजेंट की भूमिका में ये आ गई हैं। भारतीय अमेरिकी सोहिनी सिन्हा जी का एफबीआई निदेशक जो हैं वो क्रिस्टोफर रे हैं, इनके द्वारा अपॉइंटमेंट किया गया है डियर, है ना। डायरेक्टर पूछ रहे हैं, डायरेक्टर आपके डियर क्रिस्टोफर रे हैं, ऑलरेडी मैं पहले आपको, अ, पॉइंट आउट कर चुका हूं। ठीक है डियर, नेक्स्ट इज वह प्रतिष्ठित she join as the She joined as the special agent in charge of the prestigious Salt Lake City field officer. Salt Lake City dear directly city पूछी जा सकती है तो सिटी आपको पॉइंट ध्यान रखना है। देखिए कितने सारे पॉइंट है, एक आपका सिटी का आ गया, साल्ट लेक सिटी आ गया, स्पेशल एजेंट के रूप में आ गया, है ना, federal bureau of investigation, Indian origin Sohini Sinha नाम आ गया, है ना, क्रिस्टोफर रे डायरेक्टर साहब आ गए। तो ये कुछ पॉइंट हैं आपके, तीन से चार से पांच पॉइंट्स हैं जो कि आपके डायरेक्टली क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में इसी तरह से क्रिएट करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज आ रही है भाई श्रीलंका से। अगर हम श्रीलंका की बात करें तो सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका जो है, देखो अब यहाँ पे न्यूज क्या है, पहले मैं इसी स्लाइड पे आपको क्लियर कर देता हूं, फिर हम लोग चलेंगे जो थ्योरी का पार्ट है वो देख लेंगे। देखिए न्यूज क्या है कि जो सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका है उसने बोला है कि भैया श्रीलंका में जो भारतीय मुद्रा है, यानी जो इंडिया की करेंसी है, भारतीय रुपया है, उसमें आप लेन देन नहीं कर सकते हो, उसमें आप लेन देन नहीं कर सकते हो, ऐसा बोला गया है, वो इलीगल होगा। किसने बोला है? श्रीलंका के central bank of central bank of Sri Lanka का कहना है कि घरेलू भुगतान के लिए भारतीय रुपया वैध मुद्रा नहीं है। ये न्यूज निकल कर क्यों आई डियर? अगर हम बात करें अगस्त 2022 में प्रॉब्लम चल रही है श्रीलंका में, आप सभी को पता है बहुत पहले से प्रॉब्लम चल रही है, है ना। तो श्रीलंका ने अगस्त 2022 में भारत को एज अ विदेशी मुद्रा के रूप में क्या किया, एक्सेप्ट किया था। कब किया था? अगस्त 2022 में किया था। लेकिन इस वजह से फाइनल यहां पर क्या कुछ ऐसी चीजें देखने को मिली, इस वजह से इनको ये चीज बोलनी पड़ी है कि घरेलू भुगतान के लिए भारतीय रुपया वैध मुद्रा नहीं है। यह अभी हाल ही में श्रीलंका सेंट्रल बैंक का कहना है, श्रीलंकन सेंट्रल बैंक का कहना है। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल एज अ इंफॉर्मेशन है ये आपके लिए, एज अ इंफॉर्मेशन है कि अभी हाल ही में कौन सा बैंक है जिसने ऐसा बोला है घरेलू भुगतान के लिए भारतीय रुपया वैध मुद्रा नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या, श्रीलंका के शीर्ष बैंक ने कहा कि द्वीप देश में भारतीय रुपए के साथ किसी भी घरेलू लेन देन की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी हमारी इंडियन करेंसी में वो लेन देन नहीं करेंगे एज अ घरेलू रूप में, है ना, एज अ विदेशी मुद्रा तो करेंगे लेकिन घरेलू रूप में नहीं करेंगे।
फिर क्या बोल रहे हैं, देखिए वही पॉइंट जो मैंने बताया कि अगस्त 2022 में श्रीलंका में इंडियन करेंसी को विदेशी मुद्रा नामित किया गया था। कब नामित किया गया था भाई, तो ये थोड़ा सा पॉइंट ध्यान रखिएगा, अगस्त 2022 में। ठीक है, कब नामित किया गया था? अगस्त 2022 में, फॉरेन करेंसी। ठीक है, भारतीय मुद्रा को एज अ फॉरेन करेंसी के लिए डेजिग्नेटेड किया था, कब किया गया था? अगस्त 2022 में। कब किया गया था डियर? अगस्त 2022 में, यानी लास्ट ईयर की बात हो रही है। अगस्त 2022 में एज अ फॉरेन करेंसी क्या किया गया था? डेजिग्नेटेड किया गया था। ठीक है डियर, ठीक है, I hope इतना पॉइंट आपको क्लियर होगा, है ना। फिर देखिए क्या बोला है, the apex bank said that even Indian rupee has been endorsed as a designated foreign currency, it is not a legal tender. Legal tender नहीं है Sri Lanka for a domestic payment and settlements. ठीक है, विदेशी मुद्रा के रूप में तो समर्थन दिया गया है, लेकिन यह घरेलू भुगतान निपटान के लिए श्रीलंका में कानूनी निविदा नहीं है। ठीक है, तो ये एज अ हमारे लिए एज अ इंफॉर्मेशन है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे देखिए क्या बोल रहे हैं, any transactions executed between और among resident in Sri Lankan shall be LKR, यानी Lankan rupee being the legal tender in Sri Lanka. जो श्रीलंका का रुपया है वो लीगल टेंडर है, लेकिन जो इंडियन करेंसी है वो लीगल टेंडर नहीं है। कहां पर? श्रीलंका में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ चले। नेक्स्ट न्यूज डियर क्या आ रही है भाई, पद्म भूषण अवार्डी हैं, हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, पद्म भूषण अवार्डी हैं और 1960 बैच के, 1960 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं एन विट्टल। इनका भी हाल ही में निधन हुआ है डियर, तो हमारे लिए बिल्कुल देखिए किसी का निधन होता है हमारे लिए वो एक न्यूज होती है, है ना, बिल्कुल उनके लिए संवेदनाएं हैं, जो भी भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। लेकिन एन विट्टल साहब का अभी हाल ही में निधन हुआ, आईएएस ऑफिसर रहे हैं, 1960 के बैच के हैं एन विट्टल, और ये पद्म भूषण अवार्डी हैं, तो हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट हो जाएंगे डियर। जो भी ऑबिचुरी होती है डायरेक्टली हमारे एग्जाम का पार्ट बनती है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से बनता है, नेम बता दिया जाता है और पूछा जाता है बताइए इनका हाल ही में निधन हुआ है, ये किस फील्ड से बिलोंग करते हैं, पॉलिटिशियन हैं, प्लेयर हैं, क्रिकेटर हैं, है ना, या फिर आपके फिल्म इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, राइटर हैं, तो ये बहुत सारे पॉइंट्स बनते हैं, है ना। और अगर उनको कोई अवार्ड मिला हुआ है तो अवार्ड भी पूछ दिया जाता है। तो चलिए देखते हैं, डायरेक्टली हमको इनका नाम लिख लेना है, एन विट्टल साहब क्या हो गए हैं, पास्ड अवे।
ठीक है, एन विट्ठल ब्यूरोक्रेट्स रहे हैं एन विट्ठल साहब, जिनका 3 अगस्त 2023 को किस डेट पे निधन हुआ है, कितनी आयु में हुआ है, ये इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ये डियर भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में 4 कार्यकाल के लिए इनको याद किया था। 4 कार्यकाल, 4 टेन्योर इन्होंने दिए हैं। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के रूप में इन्होंने काम किया है, है ना। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, 4 टेन्योर, है ना, 4 टेन्योर इन्होंने दिए हैं किसके लिए? Central vigilance commissioner, central vigilance commissioner, CVC, central vigilance commissioner, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, अपने आप में बहुत बड़ी पोस्ट होती है। 4 टेन्योर इन्होंने दिए हैं एन विट्ठल साहब ने, उनका अभी हाल ही में निधन हो गया, तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, है ना। 4 years of a career in I S spanning 36 years तक इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं एन विट्ठल, और पद्म भूषण अवार्डी हैं, तो ये इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट हो जाता है। पद्म भूषण अवार्डी हैं डियर, है ना, पद्म भूषण अवार्डी हैं, पद्म भूषण अवार्डी। पद्म भूषण अवार्ड हमारा थर्ड हाईएस्ट सिविलियन है, थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है हमारा, ठीक है ना डियर। थर्ड हाईएस्ट सिविलियन, पहला सिविलियन अवार्ड भारत रत्न, दूसरा पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण, ठीक है। I hope इतना पॉइंट क्लियर होगा आपको। तो I hope बिल्कुल सीधा सा आपको ध्यान रखना है, है ना। Central vigilance commissioner N Vittal साहब का अभी हाल ही में निधन हुआ, फोर्थ टेन्योर इन्होंने सीवीसी के लिए काम किया है, पद्म भूषण अवार्डी हैं, तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखने होंगे, ठीक है डियर। चलिए इसी के साथ हम लोग चलेंगे नेक्स्ट पॉइंट पर। I hope इतना पॉइंट आपको क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट is, next year एक और ऑबिचुरी आ रही है हमारी, और एक और ऑबिचुरी आ रही है, है ना, एक और ऑबिचुरी आ रही है, और ये ऑबिचुरी है मराठी पोएट हैं नामदेव धोंडो, नामदेव धोंडो महानोर, नामदेव धोंडो महानोर। ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा, नामदेव धोंडो महानोर का अभी हाल ही में निधन हुआ, बताइए किस भाषा के कवि हैं ये। लैंग्वेज भी पूछी जा सकती है, लैंग्वेज भी पूछी जा सकती है। हाँ डियर, देखिए भारत रत्न सबसे हाईएस्ट सिविलियन, सेकंड पे फिर पद्मा अवार्ड आ जाते हैं, पद्मा अवार्ड की सीरीज आ जाती है, पद्मा अवार्ड में सबसे टॉप पे पद्मा विभूषण, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मा श्री, ठीक है। चलिए तो बात हो रही है मराठी कवि नामदेव धोंडो महानोर का, इनका हाल ही में निधन हुआ, इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो मराठी कवि हैं, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, मराठी कवि नामदेव धोंडो महानोर, ठीक है। तो चलिए इनका भी नाम बिल्कुल फटाफट से हम लोग कनेक्ट करते हैं, है ना। मराठी कवि हैं नामदेव धोंडो महानोर, नामदेव धोंडो महानोर, पास्ड अवे, ठीक है डियर। और ये आपके मराठी पोएट हैं, मराठी पोएट हैं, है ना, नामदेव धोंडो महानोर। और डियर बस इतना ही पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ऑबिचुरी से है नामदेव धोंडो महानोर, मराठी पोएट हैं, पास्ड अवे, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है, है ना। चलिए नेक्स्ट इज, साहित्य के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए उन्हें देश के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। राज्य विधान परिषद के भी सदस्य रहे हैं डियर, ये स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के भी मेंबर रहे हैं, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, और पद्मश्री अवार्डी हैं, पद्मश्री अवार्डी हैं। तो डियर बस यही पॉइंट आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है, पद्मश्री अवार्डी हैं, पद्मश्री अवार्डी हैं, पद्मश्री अवार्डी हैं और आपके स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर रहे हैं, मेंबर रहे हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के, ठीक है, member of state legislative council. ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, है ना। पद्मश्री अवार्डी हैं और स्टेट मेंबर रहे हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के। Is there any limitation of number of candidates who awarded Padma Bhushan Padma per year? Dear per year बिल्कुल इस ईयर अगर हम बात करें तो कितने 106 अवार्ड दिए गए थे। टोटल पद्मा अवार्ड कितने थे? 106। पद्मा अवार्ड की जो टोटल सीरीज है पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री सभी को मिलाकर 106 आपके टोटल दिए गए थे, ठीक है डियर। पर्सन्स यहाँ पे कुछ कम हो सकते हैं क्योंकि अवार्ड नंबर 1 का हो रहता है कभी कभी कि पद्मा भूषण भी मिला है और पद्म विभूषण भी मिला हुआ है, है ना। चलिए तो ये नियर, ये न्यूज आपको बिल्कुल आई होप क्लियर होगी। चलिए इसी के साथ हम लोग, हाँ, not more than 120, Shashank Jaiswal ji देखो बता रहे हैं, बिल्कुल बहुत अच्छे। अच्छा, is there any limitation of number candidate to award Padma Bhushan per year? Okay चलिए नेक्स्ट चलें डियर, नेक्स्ट चले तो देखिए एक न्यूज निकल कर आ रही है। नेक्स्ट आ रही है 16 ईयर ओल्ड गुकेश डी, गुकेश डी की बात हो रही है। गुकेश डी डियर इंडिया के नंबर 1 चेस प्लेयर बन गए हैं, ओवरटेक विश्वनाथन आनंद। विश्वनाथन आनंद को ओवरटेक करते हुए नंबर 1 फर्स्ट आपके चेस प्लेयर बन गए हैं। गुकेश डी के जो क्लासिक इनके नंबर्स हैं डियर वो ये 2755.9 पर पहुंच गए हैं ये, और इसी के साथ इन्होंने विश्वनाथन आनंद जी को क्या कर दिया है, आ, कुछ पॉइंट से, कुछ पॉइंट से क्या, कितने पॉइंट्स थे, फाइव, फाइव पॉइंट 1.9, 1.9 जो है पॉइंट से क्या कर दिया है, पीछे कर दिया है। तो गुकेश डी आपके 17 वर्षीय हैं, भारत के नंबर 1 शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं। विश्वनाथन आनंद को इन्होंने क्या कर दिया है, पीछे कर दिया है। 17 वर्षीय गुकेश डी, तो इनका नाम ध्यान रखना है, ये पॉइंट ध्यान रखना है। सेकंड प्लेस पर आपके विश्वनाथन आनंद जी हैं, थर्ड प्लेस पर आपकी विदित गुजराती हैं और फोर्थ प्लेस पे हैं पेंटला हरिकृष्णा और आर प्रज्ञानंदा जो हैं, आर प्रज्ञानंदा हैं, ये फिफ्थ प्लेस पर हैं। ठीक है, चलिए इसी के साथ डियर आ जाए India 17 year old grand master D Gukesh, है ना, तो बिल्कुल डायरेक्टली इनका नाम आप लिख सकते हैं गुकेश। किस तरह से कनेक्ट करेंगे तो फाइनल ये नंबर 1 फर्स्ट प्लेयर बन गया, India's number 1 chess player, India's number 1 chess player, chess player, इस तरह से कनेक्ट करेंगे चेस प्लेयर। उन्होंने विश्वनाथन आनंद को पीछे पछाड़ दिया है। क्लासिकल शतरंज डी गुकेश की वर्तमान लाइव रेटिंग जो हो गई है वो टू सेवन, ये रेटिंग देखिए नहीं याद करनी है, बस मैं ऐसे ही लिख दे रहा हूँ, 2755.9 है, जबकि आनंद की कितनी है 2754.0 है, है ना, यही तो है बिल्कुल। ठीक है, रेटिंग आपको याद नहीं रखनी है, बस इनका नाम ध्यान रखिए बस। ठीक है डियर, नेक्स्ट is चले तो गुकेश डी को अजरबैजानी ग्रैंड मास्टर। अब भाई इन्होंने ये पॉइंट कैसे अर्जित किए, इनका गेम भी तो हुआ होगा तभी तो अर्जित किए होंगे। Gukesh D qualified for the third round में एफ आई डी आई की बात करें, FIDE cup, FIDE world cup by defeating Azerbaijani grand master Misratdin, Misratdin Iskandarov, है ना, मिसरादीन इंस्कंदरेव, अजरबैजानी, अजरबैजानी ग्रैंड मास्टर हैं, अजरबैजानी, अजरबैजानी ग्रैंड मास्टर जो हैं उनको इन्होंने क्या किया है, हराया है, उनको हरा कर फाइनली इन्होंने क्या किया है, ये पॉइंट अर्जित किए हैं। ठीक है, इनका नाम क्या है डियर, बिल्कुल ध्यान रखेंगे, मिसरतदीन, मिसरतदीन, मिसरतदीन इस्कंदरेव, मिसरतदीन इस्कंदरेव, मिसकद, मिसरतदीन इस्कंदरोव, ठीक है, इनको हराकर डी गुकेश ने पॉइंट अर्जित किए हैं और अजरबैजान के हैं ये, ठीक है, फिडाई वर्ल्ड कप में। ठीक है, तो I hope बिल्कुल इतना पॉइंट आपको क्लियर होगा, I hope इतना पॉइंट क्लियर होगा आप सभी को, है ना, I hope इतने पॉइंट्स आपको सभी को क्लियर हुए होंगे डियर। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन आंसर्स का सिलसिला, है ना, ये था हमारा आज का क्वेश्चन, सॉरी, ये था हमारा न्यूज का सिलसिला। ठीक है, देखिए मैं क्या बोल रहा हूं, ये था हमारा न्यूज का सिलसिला। I hope आप सभी को ये न्यूज आपको अच्छी लगी होंगी, आप सभी ने एंजॉय की होंगी। अब हम चलेंगे फटाफट से स्टैटिक जीके की तरफ। आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर दे दिए, अगर आपका और कोई भी क्वेश्चन है तो फटाफट से आप कर सकते हैं, मैं उसका आंसर देता जाऊंगा। ठीक है, जैसे ही हम लोग लास्ट न्यूज पर आते हैं आप लोग आंसर्स कर लिया करिए। जो भी क्वेश्चंस अदर होते हैं, न्यूज से अदर, न्यूज से अदर जो भी आपकी क्वेश्चंस एंड क्वेरीज होती हैं वो मैं यहाँ पर न्यूज खत्म करने के बाद डायरेक्टली फटाफट से आपके आंसर्स कर दिया करूंगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं स्टैटिक जीके की तरफ। अब देखते हैं, आई होप आज की न्यूज को आपने एंजॉय किया होगा। अगर आपने आज की न्यूज को एंजॉय किया तो डियर फटाफट से लाइक कर दो सेशन को, फटाफट से सेशन को क्या कर दो, लाइक कर दो, है ना, क्योंकि अगर ये प्रयास आपको अच्छा लगता है तो फटाफट से सेशन को लाइक कर दें और इसके साथ अपने फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कर दिया तो बहुत अच्छी बात। अगर अभी तक नहीं किया है तो अभी से फिर से एक बार कर दें, ठीक है। अगर अभी तक नहीं किया है तो फटाफट से कर दें। और हम लोग चलते हैं स्टैटिक जीके की तरफ। स्टैटिक जीके में डियर आप सभी को पता है लास्ट वीक से हमने स्टार्ट किया था आपकी क्या करना, हमने एक्सरसाइजेस करना शुरू किया था और बिल्कुल एक्सरसाइजेस को हम लोग one by one, one by one discuss कर रहे हैं। तो चलिए इस एक्सरसाइज में देखते हैं आज हमारी एक्सरसाइज का डियर ये आज लास्ट स्टेप होगा। लास्ट मंडे से मैंने शायद स्टार्ट किया था और आज मंडे में ही हम लोग आ चुके हैं। अप्रॉक्स 10 से 15 एक्सरसाइज हम लोग डेली डेली करते चल रहे थे और आज ये एक्सरसाइज हमारी क्या हो रही है, ओवरऑल कंप्लीट हो रही है, यानी अप्रॉक्स 8 डेज में, यानी 80 से 85 एक्सरसाइज हमने करीब डिस्कस की है। आप इसको अपनी स्टैटिक वाली जो फाइल मैंने आपको बनाना बताया था उसी फाइल में बनाकर आप कंपाइल करते जाएंगे, सारी की सारी एक्सरसाइज हम लोगों ने डिस्कस कर ली है। तो आज चलते हैं, लास्ट पार्ट है, मुझे लगता है हो बिल्कुल लास्ट पार्ट है, लास्ट या सेकंड लास्ट होगा, कुछ कल कुछ नया हम लोग स्टैटिक में शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए तो बात हो रही है डियर ट्राई ट्री सर्विस एक्सरसाइज है एम्फेक्स। एम्फेक्स जो है ट्री सर्विस एक्सरसाइज है। अल मोहम्मद अल हिंदी, अल मोहम्मद अल हिंदी ये एक्सरसाइज डियर इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच की है। खंजर की बात करें तो इंडिया और किर्गिस्तान के बीच की एक्सरसाइज है। जायर अल बहार, जैल अल बहार ये इंडिया और कतर के बीच की एक्सरसाइज है। इसके बाद में डियर आ रही है लैम्बिती, लैम्बितई ये इंडिया और सेशल्स के बीच की एक्सरसाइज है, इंडिया और सेशल्स के बीच की एक्सरसाइज है, ठीक है। चलिए आई होप अगर आज आपकी न्यूज आज, आज आपने आ, सारी न्यूज को बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय किया तो फटाफट से एक बार बिल्कुल यस करें और हम लोग चलते हैं अब किसकी तरफ, स्टैटिक के पार्ट की तरफ। नेक्स्ट इज आ जाए डस्ट लिंक, इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच की एक्सरसाइज है ये। हरिमाऊ शक्ति, हरिमाऊ शक्ति, हरिमाऊ शक्ति की बात करें तो इंडिया और मलेशिया के बीच की एक्सरसाइज है dear. Sea vigil, sea vigil coastal defence exercise है, कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज है सी विजिल। कवच बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार डायरेक्टली पूछी गई है। कवच ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया था डियर कवच के बारे में न्यूज में। सुरक्षा कवच, सुरक्षा कवच एंटी टेरर है, सुरक्षा कवच एंटी टेरर एक्सरसाइज है। और सागर कवच जो है कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है, कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है, ठीक है, कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है। अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ भी शेयर किया करें, उनको भी इस सेशन में लेकर आया करें और मैक्सिमम नंबर ऑफ, uh, एस्पिरेंट्स के साथ हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से और भी इंटरेस्टिंग बनाएंगे सेशन को और भी बहुत अच्छा स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए रैपिड फायर राउंड खेलते हैं। रैपिड फायर राउंड में कुछ हमने परसेंटेज आपको बताए थे, फटाफट से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे जो है ना। फटाफट से रैपिड फायर राउंड खेलते हैं। रैपिड फायर राउंड में सीआरआर परसेंट बताइए फटाफट से कितना सीआरआर परसेंट कितना। फर्स्ट क्वेश्चन इज, आज के रैपिड फायर का सबसे पहला क्वेश्चन, रैपिड फायर का सबसे पहला क्वेश्चन सीआरआर परसेंट फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताएं। फिर सेकंड क्वेश्चन रैपिड फायर का एसएलआर परसेंट बताएं फटाफट, CRR percent and SLR percent, ठीक है।
I am new one, can you explain my exercise concept? Exercise concept देखिए क्या होता है डियर, जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया था आरती और पूजा का, ठीक है, चलिए वही एग्जांपल फिर से मैं अगेन जो भी न्यू बियर है उनको बता दूं। जैसे आरती नाम का एक पर्सन है, आरती नाम की एक बच्ची है, तैयारी कर रही है, प्रिपरेशन कर रही है, है ना। सपोज कर लेते हैं कि उसका टेन प्लस टू कंप्लीट हो चुका है, टेन प्लस टू के Exams हो चुके हैं, अब वो घूमने अपने मामा जी के यहाँ गई हुई है। मामा जी की भी बेटी है, उसका नाम है पूजा। तो आरती और पूजा मिलकर क्या कर रही हैं, आरती और पूजा मिलकर क्या कर रही हैं, डिसाइड कर रही हैं कि हमें टेन प्लस टू के बाद क्या करना है। इस पर क्या कर रही हैं, मंथन कर रही हैं, विचार कर रही हैं। जब दिए दो कंट्री आपस में मिलकर किसी एक्सरसाइज को करते हैं तो उसको वो एक्सरसाइज मिलिट्री एक्सरसाइज है तो मिलिट्री एक्सरसाइज कहलाती है, डिफेंस एक्सरसाइज है डिफेंस, और नेवल एक्सरसाइज है तो नेवल। यानी कि जब दो देश आपस में मिलकर अपने अभ्यास को साथ में मिलकर करते हैं, सीखते हैं, तो उसी को हम एक्सरसाइजेस के फिर नाम दिए जाते हैं। अब आरती और पूजा मिलकर कुछ डिसाइड कर रही हैं, कुछ स्टडी कर रही हैं या कोई एक्सपेरिमेंट कर रही हैं, तो उसको मिलकर उन्होंने नाम दे दिया आरती पूजा एक्सरसाइज या आरती पूजा इनिशिएटिव, ठीक है। तो इसी तरह से नाम दे देते हैं, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैंने इस तरह से बताया था, है ना डियर। तो बिल्कुल आरती कभी आरती, अब देखो कभी आरती अपने मामा जी के यहाँ जाती है तो आरती मामा जी के यहाँ गई, वहां जाकर इस पे डिस्कशन करेगी, और कभी पूजा आरती के यहाँ आएगी। तो ऐसा ही कंट्रीज के साथ होता है। जैसे दो देशों ने कहा मिलकर हम लोग मिलिट्री एक्सरसाइज करेंगे, अब कभी इंडिया उस कंट्री जाएगा और वहां मिलकर साथ में यहाँ के ऑफिसर्स जाएंगे, यहाँ के सोल्जर्स जाएंगे और वहां के सोल्जर्स मिलकर आपस में एक्सरसाइज करेंगे और सीखेंगे, ठीक है। और कभी वो कंट्री हमारे यहाँ आएगा और हम एक्सरसाइज करेंगे। तो एक्सरसाइज ऐसे होती है कि मिलिट्री, मिलिट्री, यहाँ की मिलिट्री उस कंट्री की मिलिट्री, यहाँ की एयरफोर्स वहां की एयरफोर्स, यहाँ की नेवी और वहां की नेवी, या कभी कभी हम ट्राइलेटरल कर लेते हैं तीनों सेनाओं की एक साथ, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज का डियर मतलब आता है। और इनके अलग अलग नाम भी निकल कर आते हैं। अब जैसे नाम दे दिया तो अब देखो यहाँ पर क्या सागर कवच निकल, ये आया आपका, कहाँ गया, कोई भी एक कंट्री ले लो, इंडिया और मलेशिया का क्या हरिमऊ शक्ति बोलते हैं इसको, ठीक है। चलिए रैपिड फायर के चल रहे हैं डियर, तो I hope बिल्कुल क्लियर होगा। विनोद रेड्डी बोल रहे हैं बिल्कुल thank you sir for exercise explanation. चलिए शशांक जायसवाल देखिए बोल रहे हैं 4.5% डियर, बिल्कुल देखिए शशांक जायसवाल का बिल्कुल सबसे पहले आंसर आया। फिर मोनजीत ने बोला है बहुत अच्छे डियर। सरिता मौर्य बोल रही है 6.50, नहीं डियर सीआरआर परसेंट कितना है 4.50 है, है ना। एसएलआर परसेंट कितना है 18% है। चलिए रैपिड फायर में थोड़ा सा और आगे चलते हैं, तो फटाफट से रेपो रेट बता दो, फटाफट से रेपो रेट बताएंगे आप सभी, फटाफट से रेपो रेट बताएंगे, है ना। रेपो रेट, फिर रिवर्स रेपो रेट, फिर इसके बाद में रिवर्स रेपो रेट के बाद एसडीएफ, एसडीएफ के बाद में बैंक रेट, और एसडीएफ के बाद में बैंक रेट, बैंक रेट के बाद में एमएसएफ। रैपिड फायर बोलते हैं फटाफट आपका वन लाइनर आंसर, आपको सीधे फटाफट से आंसर्स करने। देखिए सामुएल फुकन ने सारे परसेंटेज कर दिए, सारा झंझट ही खत्म एक ही बार में, बिल्कुल done. CRR percent 4.50, SLR 18%, repo rate 6.5, reverse repo rate 3.35, bank rate 6.75, SDF 6.25 है, एमएसएफ 6.75। वेरी गुड सैमोलिमा, बहुत अच्छे तरीके से आपने सारे ही परसेंटेज बिल्कुल राइट तरीके से लिख दिए हैं, बहुत अच्छे। और भी पार्टिसिपेंट्स कर रहे हैं। आ, सिमरन सिमी बोल रही हैं, C C L R, C R R बोल रही हैं 4.50%, ओके। रेपो रेट 6.50, शशांक जायसवाल बोल रहे हैं, रजत साहू बोल रहे हैं 6.50, बहुत अच्छे। आस्था जायसवाल 6.50, बहुत अच्छे। Vinod Reddy very good dear.
ओके, एक्सरसाइज क्या होता है डियर, अभी जस्ट मैंने बिल्कुल बताया है, है ना। फिर से हम लोग एक्सरसाइज, जब दो देश मिलकर किसी एक्सरसाइज को करते हैं, मिलिट्री एक्सरसाइज या एयरफोर्स एक्सरसाइज या नेवल एक्सरसाइज, यहाँ के ऑफिसर्स, यहाँ के सोल्जर्स और उस कंट्री के सोल्जर्स आपस में मिलकर उसको प्रैक्टिस को करते हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, आप सभी बता रहे हैं परसेंटेज, बहुत अच्छे डियर। चलिए एक बार मैं फाइनल फाइनलाइज कर दूं। सीआरआर परसेंट 4.50, 18% एसएलआर है। ये डियर रिजर्व रेशियो कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं भाई? इनको हम रिजर्व रेशियो बोलते हैं। और एमपीसी कमेटी में ये बाय मंथली एमपीसी कमेटी आती है। एमपीसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की रिपोर्ट हर दो महीने में एमपीसी की रिपोर्ट जारी होती है, ठीक है, तभी ये परसेंटेज डिसाइड किए जाते हैं। तो रिजर्व रेशियो दो है, सीआरआर और SLR. CRR that is cash reserve ratio, SLR statutory liquidity ratio. इधर आ जाए परसेंटेज पे तो रेपो रेट डियर कितना है, 6.50% है। रिवर्स रेपो रेट कितना है, 3.35% पर इसे रोक दिया गया है, है ना। एसडीएफ कितना है, 6.25% है। बैंक रेट कितना है, 6.75% है। एमएसएफ मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी कितना है, तो डियर एमएसएफ एक फैसिलिटी है और ये फैसिलिटी हमेशा बैंक रेट पर ही कैलकुलेट होती है, तो ये 6.75% है। चलिए बहुत अच्छे, सुरभि सिन्हा ने भी देखिए सारे परसेंटेज बिल्कुल टाइप करके भेज दिए हैं यहाँ पर। बहुत अच्छे डियर, आप सभी का पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा है। आपका मैसेज मेरे पास क्यों नहीं आ रहा है, काजल बोल रही हैं। ओके डियर, श्यामुलीमा से बोल रही हैं। अच्छा ओके डियर, नहीं मैसेज सभी के दिख रहे हैं, व्यू बहुत अच्छे डियर। ये हमारा रैपिड फायर राउंड होता है जहां पे हम बहुत ही अच्छे तरीके से क्या करते हैं, back to back back to back questions करते हैं और आप उसके आंसर्स देते हैं। चलिए फटाफट से चलते हैं अब हमने क्वेश्चंस की तरफ, देखते हैं आज के क्वेश्चंस हमारे क्वेश्चन आंसर्स क्या होने वाले हैं बिना देरी करते हुए। तो चलिए चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फटाफट से आप सभी आंसर करेंगे डियर, जे कन्नाबिरन, एन कन्नाबिरन या फिर शिवेंद्र नाथ या फिर रुचिरा कंबोज। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट आंसर करेंगे, टाइम स्टार्ट हो चुका है। चलते हैं आज के क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। हम लोग आ चुके हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रैपिड फायर राउंड भी आज हमने बीच में कर लिया, ऐसा ही रैपिड फायर हम लोग दो से तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन शॉर्ट में फटाफट से कर लिया करेंगे, ठीक है। कोशिश किया करेंगे, आप लोग याद दिलाया करो भाई, आप लोग भी कुछ याद दिलाया करो थोड़ा सा कभी कभी, सर रैपिड फायर कर दीजिए, है ना, ऐसे ध्यान दिलाया करो। बहुत पहले मैंने इसको बोला था, इनिशिएट किया था क्लास में, इसी क्लास में, है ना, मॉर्निंग क्लास में अपनी, लेकिन फिर बाद में गुम हो गया। क्यों? बहुत सारी चीजें होती हैं, अगर आप ध्यान दिला दोगे एक दो मिनट में काम होता है, हो जाएगा, एक दो क्वेश्चन आ जाएंगे, बहुत अच्छा, है ना। चलिए वेरी गुड, चलिए आंसर्स आने शुरू हो गए। राइट आंसर हो जाएगा जी कन्नाबिरन। Dear option A is right now, option A is right now. चलिए चलते हैं नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, which company has become the largest single location refinery in India for the year 2022 and 23? फटाफट से आंसर्स करेंगे बिल्कुल। ओएनजीसी, एमआरपीएल, सीपीएसई या रत्ना पीएसयू। बहुत डिटेल में हम लोगों ने ये न्यूज डिस्कस की थी डियर। फटाफट से आंसर करेंगे आप सभी, फटाफट से आंसर करेंगे।
तो चले आंसर की तरफ देखते हैं राइट आंसर क्या होने वाला है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होने वाला है? तो डियर बिल्कुल देखिए आंसर कर रहे हैं, सैमुअल फुकन बोल रही है एम आर पी एल, इसके अलावा और भी आंसर्स कर रहे हैं। सु-, सुप्रियो हल्दर ने आंसर किया M R P L, very good dear, है ना। अ, विनोद रेड्डी ओएनजीसी बोल रहे हैं, ओएनजीसी बोल रहे हैं, शशांक जायसवाल ओएनजीसी बोल रहे हैं। चलिए डियर देखते हैं, डिस्कस करते हैं। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा एमआरपीएल, है ना, मैंगलोर रिफाइनरी लिमिटेड, है ना, मैंगलोर रिफाइनरी, मैंगलोर रिफाइनरी है डियर, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How long did Bhutan health workers fight against rubella before achieving elimination? उन्मूलन हासिल करने के लिए पहले भूटान के स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं ने रुबेला के खिलाफ कितने समय तक लड़ाई लड़ी है? 5 ईयर, 10 ईयर, 20, 15 ईयर या फिर 20 ईयर? टाइम स्टार्ट नाउ, फटाफट से बताएंगे डियर। रुबेला भूटान जो है रुबेला मुक्त हो गया है, डब्ल्यू एच ओ ने भी इसका अनाउंसमेंट कर दिया, भूटान ने भी कर दिया, हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया था डियर। तो यहाँ पर कितने ईयर तक लड़ाई लड़ी है भाई? तो 20 ईयर, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। Next question is Pan Gongsheng ने सेंट्रल बैंक के गवर्नर की भूमिका किससे ली है? भाई किससे इन्होंने रिप्लेस ली, किससे सफलता दिलाई, ये नहीं होगा, है ना। किसको रिप्लेस किया है इन्होंने, किसे प्रतिस्थापित किया है, किसे प्रतिस्थापित किया है, किसे प्रतिस्थापित किया है? तो जी गोंगसेंग, यी गोंगसेंग, पैन गोंगसेंग, ली गैंग। तो फटाफट से बताएं बिल्कुल। तो प्रिया हल्दर जी गोंगसेंग कर रही हैं, ओके वेरी गुड। चलिए चलते हैं आंसर की तरफ, देखते हैं राइट आंसर क्या होने वाला है। फटाफट से आप लोग आंसर करेंगे तो ये राइट आंसर हो जाएगा Yi Gang, Yi Gang, option B is the right now. Next question is what is the initiative behind establishing the first Aadhaar centre in Indian Army? भारतीय सेना ने पहला आधार केंद्र स्थापित करने के पीछे क्या पहल है? An initiative of the Ministry of Defense, an initiative of Indian Army's Department of Personnel, an initiative of the Department of Post, an initiative of the Indian Army's IT Cell. तो फटाफट आंसर करेंगे, टाइम स्टार्ट हो चुका है फटाफट से। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे डियर, चलते हैं राइट आंसर की तरफ, देखते हैं राइट आंसर क्या होने वाला है। तो राइट आंसर हो जाएगा an initiative of the Department of Post. Next question is Maharashtra सरकार द्वारा किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले व्यक्तियों को सम्मानित करने के लिए उद्योग रत्ना पुरस्कार शुरू किया गया है? Udyog Ratna award has been introduced by the Maharashtra government to honour individual who have made significant contributions in which fields? Science and technology, business and industry, art and culture या फिर स्पोर्ट्स एंड एथलेटिक्स। तो डियर बात करें यहां पर राइट आंसर की, तो राइट आंसर निकल कर क्या आएगा फटाफट बताएंगे। तो डियर चलते हैं आंसर की तरफ, देखते हैं राइट आंसर क्या होने वाला है। तो राइट आंसर हो जाएगा business and industry. Next question is who does the VC Yashwant Khadge Sundiyal Memorial especially remember who was a Victory Cross recipient and died during the campaign in World War Second? VC Yashwant Khadge Sundiyal Memorial विशेष रूप से किसे याद करता है जो विक्टोरिया क्रॉस प्राप्त करता है और द्वितीय विश्व युद्ध के में अभियान के दौरान शहीद हो गए थे? नायक यशवंत खाड़गे, कैप्टन यशवंत सुंडियाल, जनरल वीसी खड़गे या फिर मेजर यशवंत मेमोरियल। तो डियर चलें आंसर की तरफ, राइट आंसर आपका निकल कर आएगा नायक Yashwant Khadge. Next question is Asmita Dey ने चीन के मकाऊ में junior Asia cup judo championship 2023 में किस श्रेणी में प्रतिस्पर्धा करते हुए स्वर्ण पदक जीता है? Men's 60 KG, women's 48 KG, men's 75 KG, women's 60 KG.
तो डियर बिल्कुल देखिए यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन आपको करना है। क्या करेक्शन करना है भाई? 60 का यहाँ पे 48 हो गया है ना। चलिए तो बिल्कुल ऑप्शंस आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ पर है ना, राइट आंसर डियर निकल कर आएगा वुमेन्स 48 केजी, वुमेन्स 48 केजी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट is Aditya सामंत ने किस टूर्नामेंट में अपना पहला ग्रैंड मास्टर नाम अर्जित किया है? Bayel international chess festival, Abu Dhabi masters या फिर एल लॉबर्गेट ओपन में या फिर बाकू ओपन में? बहुत अच्छे तरीके से आंसर्स कर रहे हैं डियर। चलते हैं राइट आंसर की तरफ, देखते हैं राइट आंसर क्या है। Abu Dhabi masters, Abu Dhabi masters, option B is the right now. Next question is where is the Asian youth and junior weightlifting championship 2023 being held for the first time in India? Bharat में पहली बार एशियाई युवा और जूनियर भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 कहां आयोजित की जा रही है? न्यू दिल्ली, मुंबई, ग्रेटर नोएडा या फिर बेंगलुरु? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है डियर, टाइम स्टार्ट नाउ, फटाफट से आप सभी आंसर करेंगे। राइट आंसर की तरफ चलेंगे हम लोग, बिल्कुल राइट आंसर की तरफ चलेंगे डियर। बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से आप सभी आंसर कर रहे हैं, well done, very good dear, very good, आपका ये प्रयास अप्रिशिएबल है, बहुत अच्छे। चलें चलते हैं राइट आंसर की तरफ। राइट आंसर आपका हो जाएगा greater Noida, option C is the right now, option C is the right now. तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन आंसर्स का सिलसिला। अब हम चलते हैं क्विज के लास्ट डे यानी सैटरडे के क्विज के आंसर की तरफ। सैटरडे क्विज क्वेश्चन का आंसर था राइट ऑप्शन ए वीनस, और एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दिया हुआ है। सेशन कंप्लीट होने के बाद, सेशन एंड अप होने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, वहां से जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो लास्ट डे का यानी लास्ट सैटरडे का क्वेश्चन हमारा ये था डियर, वीनस आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस ग्रह पर वायुमंडल में फास्फीन की खोज की गई है? तो ये वीनस हो जाएगा आपका option A is right now, ठीक है। तो बिल्कुल चलते चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले और कब और कैसे किसने किसने किया। हम चलते हैं अपने विनर की तरफ, देखते हैं आज विनर का अनाउंसमेंट करते हैं, हमारे विनर्स कौन होने वाले हैं। तो आज के डियर अगर हम बात करें सबसे पहले और बहुत ही तेजी के साथ जो आंसर आया उनको देखते हैं। तो आज के हमारे फर्स्ट विनर हैं सुरभि सिन्हा और मोनजीत। कॉन्ग्रेट्स डियर, बहुत अच्छे, सुरभि सिन्हा और मोनजीत आज के हमारे फर्स्ट विनर है डियर। आप सभी क्लैपिंग करेंगे, आप सभी क्लैप करेंगे, ठीक है। सुरभि सिन्हा और मोनजीत के लिए आप सभी क्लैप करेंगे डियर, है ना। बहुत ही अच्छे तरीके से आज के सेशन के हमारे फर्स्ट विनर हैं सुरभि सिन्हा और मोनजीत, ठीक है। मार्क्स भी यहाँ पर बता रहे हैं, सुरभि सिन्हा बोल रही है 9 है, वेरी गुड, टेन अपॉन नाइन है, ठीक है। चलिए ठीक है डियर, तो राइट आंसर यहाँ पर हमारे फर्स्ट विनर सुरभि सिन्हा और मोनजीत हैं आज के सेशन के, कॉन्ग्रेट्स डियर। चलते हैं सेकंड विनर की तरफ। तो आज के हमारे सेकंड विनर हैं श्यामोलिमा फूकन और शशांक जायसवाल। कॉन्ग्रेट्स, कॉन्ग्रेट्स, आप सभी क्लैप करेंगे डियर श्यामोलिमा और शशांक जायसवाल के लिए, बहुत अच्छे आज के हमारे सेकंड विनर हैं आज के सेशन के। अब चलते हैं हम अपने थर्ड विनर की तरफ। तो आज के हमारे थर्ड विनर हैं, तीन पर्सन हैं, भक्ति सागर, अर्चना, सिमरन सिमी। ये आज के हमारे थर्ड विनर है। कॉन्ग्रेट्स डियर, भक्ति सागर, अर्चना गौड़ा और सिमरन सिमी, कॉन्ग्रेट्स, बहुत अच्छे, वेल डन, ठीक है डियर। तो ये आज के हमारे सेशन के थर्ड विनर हैं, आप सभी क्लैप करेंगे डियर, आप सभी क्लैप करेंगे, बहुत अच्छे, ठीक है डियर, क्योंकि आप किसी के लिए क्लैप करेंगे दुनिया आपके लिए क्लैप करेगी, ठीक है। चलिए।
चलते हैं अपने वॉलंटियर की तरफ। तो आज के सेशन के हमारे वॉलंटियर हैं फोर पार्टिसिपेंट्स आज के वॉलंटियर हैं। वॉलंटियर में नाम आ रहा है मनवी मित्तल का, मानवी मित्तल, मानवी मित्तल, सरिता मौर्य, मानवी मित्तल, सरिता मौर्य, अर्पिता और शिवांगी सिंह। ये आज के हमारे वॉलंटियर हैं। कॉन्ग्रेट्स डियर वॉलंटियर, कॉन्ग्रेट्स, बहुत अच्छे, वेल डन। ठीक है, इसी तरह से पार्टिसिपेशन बनाए रखेंगे डियर। तो ये आज के हमारे विनर हैं। अब चलिए आज के चलते हैं आज के क्विज क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं आज के क्विज क्वेश्चन में, आज के क्विज क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का क्विज क्वेश्चन हमारा क्या होने वाला है, जो भी न्यू वियर है डियर उनकी जानकारी के लिए बता दूं, हम सेशन में मंडे टू सैटरडे सेशन में एक क्विज क्वेश्चन देखते हैं। उस क्विज क्वेश्चन का आंसर आपको सेशन एंड अप होने के बाद करना होता है मेन कमेंट बॉक्स में, लाइव कमेंट में नहीं, मेन कमेंट बॉक्स में आपको आंसर करना होता है। जो मेन कमेंट बॉक्स में उसका सबसे पहले राइट आंसर राइट स्पेलिंग के साथ टाइप करता है वो हमारा फर्स्ट विनर होता है। जिसका कमेंट हमें सबसे पहले रिसीव होता है वो फर्स्ट विनर होता है। अगर दो तीन कमेंट एक साथ रिसीव होते हैं तो वो दो तीन पार्टिसिपेंट्स हमारे लिए फर्स्ट विनर होते हैं, है ना। फिर सेकंड तो सेकंड विनर, फिर थर्ड, तो आप समझ ही गए होंगे। इसी तरह से हम डिसाइड करते हैं डियर। तो चलिए चलते हैं आज के क्विज क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं आज का क्विज क्वेश्चन क्या होने वाला है। तो ये रहा आज का quiz question. With which country has the Indian government signed an agreement to operationalize UPI Unified Payment Interface? Bharat सरकार ने यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को चालू करने के लिए किस देश के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शंस है फ्रांस, स्विट्जरलैंड, सूडान और सिंगापुर। तो डियर ये क्वेश्चन है, इंतजार करिए सेशन के एंड अप होने का। सेशन एंड अप होने पर मेन कमेंट बॉक्स में आपको राइट आंसर टाइप करना है। जो सबसे पहले राइट आंसर करेगा वो हमारा कल के सेशन का फर्स्ट विनर होगा। ठीक है डियर, तो डियर आज के लिए इतना ही। I hope आज के सेशन को आपने एंजॉय किया होगा। अगर आपने आज के सेशन को एंजॉय किया है तो फटाफट से सेशन को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक नहीं किया है सब्सक्राइब, तो सब्सक्राइब कर लें mahendras ऑफिशियल को। ठीक है डियर, तो I hope आपने आज की बहुत ही अच्छे तरीके से आपने सेशन को एंजॉय किया होगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye, take care, have a nice day.
Subscribe now and press the.